Alwar के खैरथल से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पांच बदमाशों ने एक व्यक्ति को गोली मार दी। मिर्चुनी ग्राम में अरशद को बदमाशों ने अपना निशाना बनाया, हाथ और चेहरे पर गोली मारी। घायल अरशद की हालत फिलहाल गंभीर बताई जा रही है। बताते चले कि Alwar अस्पताल उनको रेफर कर दिया गया है। फायरिंग के बाद पांचों बदमाश मौके से फरार भी बताए जा रहे हैं। तिजारा डीएसपी शिवराज सिंह घटनास्थल पहुंचे और पुलिस अपराधियों को पकड़ने के लिए सरगर्मी भी करती दिख रही है। प्रयास लगातार जारी है। प्रदीप गोयल जुड़ चुके हैं ज्यादा जानकारी के साथ फोन लाइन पर। प्रदीप, क्या कुछ जानकारी पूरे मामले को लेकर?
थाना अंतर्गत मीरचुंग गांव का मामला है, जहां पर अरशद नाम के व्यक्ति जो एक दुकान पर खड़ा हुआ था, अपनी दुकान पर, वह 5 व्यक्ति आते हैं और उनमें से उन्होंने एक गोली हथियार और जिनके हाथ में थे गोली चलाई, जो देसी कट्टे उससे, जिसमें करीब 3 राउंड फायर किए गए, जिसकी वजह से उसके हाथ में गोली लगी है और सिर्फ मुंह पर 12 राउंड 12 छर्रे जो बताए गए हैं उसके चेहरे पर लगे हैं, जिसकी वजह से उसकी गंभीर हालत बताई गई थी।
हम्म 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 कौन ये बदमाश बताए जा रहे हैं प्रदीप? ये बदमाश कौन बताए जा रहे हैं?
ये उसी गांव के हैं और ये बताए गए कि कोई पुरानी रंजिश को लेकर ये झगड़ा हुआ, जिसकी वजह से उन्होंने इस पर हमला किया था।
तो यानी कि पूरा मामला पुरानी रंजिश को लेकर बताया जा रहा है।
जी, पुरानी रंजिश, वहाँ के रहने वालों ने ये बताया कि पुरानी रंजिश के कारण ही उन्होंने इस पर हमला किया है।
तो फिलहाल पुलिस क्या कुछ कह रही है? प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन में कुछ सामने आ पाया होगा क्या कि पांच बदमाश थे? फिलहाल कोई क्या आसपास कोई सीसीटीवी या किसी लोगों ने देखा हो कौन कौन वो पांच बदमाश थे, और साथ ही साथ फिलहाल वो फरार बताए जा रहे हैं?
वहाँ पुलिस के अनुसार वो पांचों की पहचान कर ली गई है और जगह जगह उनको पकड़ने के लिए नाकेबंदी कर दी गई है।
हम्म हम्म
वो उसी गांव के रहने वाले हैं, इसकी उनको पहचान हो चुकी है।
ठीक है, शुक्रिया बहुत बहुत प्रदीप जानकारी के लिए। तो पांच बदमाशों ने एक व्यक्ति को गोली मारी, ये आतंक देखा गया पांच बदमाशों का, और पुरानी रंजिश के चलते ये पूरा विवाद हुआ है। और आपको बता दें कि मिर्चुनी ग्राम में अशरद को बदमाशों ने अपना निशाना बनाया। फिलहाल स्थिति गंभीर बताई जा रही है और अस्पताल में रेफर भी कर दिया गया है। लेकिन लगातार अब इन पांचों बदमाशों की तलाश की जा रही है पुलिस की ओर से, क्योंकि ये मौके से फायरिंग के बाद फरार हो गए।